Hello everyone, welcome back to Exam Study Zone YouTube channel. और इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ hard disk के बारे में कि hard disk क्या होता है, ये कितने टाइप्स की होती हैं, कुछ टर्म्स होता है जैसे कि platters, tracks, sectors जो कि हम बेसिकली hard disk में सुनते हैं, तो ये क्या होता है, इन सारी चीज़ों के बारे में मैं बात करने वाली हूँ। और साथ में मैं पहले की वीडियोस में डिस्कस कर चुकी हूँ कि secondary storage device two types की होती है। एक होता है Sequential Access Device जो कि सीक्वेंशियल एक्सेस मेथड पे काम करता है, जिसका एग्जाम्पल होता है Sequential Access Device का Magnetic Tape. तो ये सब मैं डिस्कस कर चुकी हूँ। साथ में डायरेक्ट एक्सेस डिवाइस जो कि डायरेक्ट एक्सेस मेथड पे काम करता है, जो कि थ्री टाइप्स का होता है। एक होता है Magnetic Disk, जो मैं बात कर चुकी हूँ, ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ। Magnetic Disk में टू टाइप्स आते हैं, एक होता है, एक होता है hard disk और एक होता है Floppy Disk. तो यहाँ पे मैं hard disk उसके टाइप्स के बारे में बात करने वाली हूँ। Floppy Disk के बारे में अपनी नेक्स्ट वीडियो में बात करूँगी। और direct access devices further two types की और होती हैं, एक होता है ऑप्टिकल डिस्क, एक होता है मेमोरी स्टोरेज डिवाइसेस। तो इनके जो टाइप्स वगैरह हैं, ये क्या होता है, ये अपनी नेक्स्ट वीडियो में मैं बात करूँगी। तो बाकी सारे टर्म्स जो भी हैं कि Magnetic Tape, Magnetic Disk, Sequential access method क्या होता है, डायरेक्ट एक्सेस मेथड क्या होता है, तो ये सब मैं डिस्कस कर चुकी हूँ। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से जाके डायरेक्टली देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे इस चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं, आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है, तो इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको लगता है कि आप इसी तरीके के और वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली हर एक वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको कंप्यूटर से रिलेटेड जो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ वीडियोस, वो ज़रूर देख लीजिएगा, जिससे आपको और अच्छे से जो आने वाली जो भी वीडियोस हैं, ये वीडियो है, आपको और अच्छे से समझ में आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम जानेंगे सबसे पहले hard disk के बारे में, फिर टाइप्स के बारे में। जैसे कि आप देख रहे हो कि थ्री टाइप्स का होता है, एक होता है Zip Disk, एक होता है disk pack और एक होता है Winchester Disk. सबसे पहले हम जानेंगे कि hard disk क्या होता है। Hard disk को हम HDD के नाम से भी जानते हैं, मतलब कि hard disk कहें, disk drive, hard disk drive कहें, HDD कहें, ये सब सेम है, ठीक है। यानी कि हम hard disk के बारे में ही बात कर रहे हैं। तो ये एक नॉन वॉलेटाइल डिवाइस होती है जिसका कि यूज़ किया जाता है डेटा को स्टोर करने के लिए लॉन्ग टर्म बेसिस पे। मतलब कि लॉन्ग टर्म बेसिस का मतलब कि कुछ ऐसी भी डिवाइस, जैसे हमने बात की थी PRIMARY MEMORY होती है, Secondary MEMORY होती है। PRIMARY MEMORY वॉलेटाइल मेमोरी होती है, Secondary MEMORY non volatile memory होती है। यानी कि अगर हम अपने कंप्यूटर को ऑफ कर देंगे तो जो भी डेटा है वो इरेज हो जाएगा PRIMARY MEMORY में, इसलिए इसको वॉलेटाइल मेमोरी कहा जाता है। जबकि Secondary MEMORY में ऐसा नहीं है, अगर हमने डेटा को मतलब सेव कर दिया है तो वो इरेज नहीं होगा, भले हम अपने कंप्यूटर को ऑफ क्यों ना कर दें। तो इसलिए जो Secondary MEMORY होती है उसको नॉन वॉलेटाइल मेमोरी कहा जा कहा जाता है। तो जो hard disk है वो एक secondary storage device है। तो हम कह रहे हैं कि ये एक नॉन वॉलेटाइल डिवाइस है, यानी कि जो भी हम इसमें डेटा स्टोर करके रख रहे हैं वो लॉन्ग टर्म बेसिस के लिए है, भले हम अपने कंप्यूटर को ऑफ कर दें, बट अगर हमने इसको सेव करके रखा है अपने कंप्यूटर सिस्टम में, hard disk में, तो ये हमारा कहीं नहीं जाएगा। जब भी आप अपने कंप्यूटर को फिर से ऑन करेंगे आपको आपका डेटा मिल जाएगा, ठीक है। तो इसका यूज़ क्यों किया जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा अगर हमें डेटा स्टोर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा इसकी capacity होती है, जैसे कि आज कल के उसमें देखें तो टेराबाइट्स तक इसकी capacity आ गई है, ठीक है, hard disk की। तो ये ज़्यादा से ज़्यादा यानी कि लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा, ज़्यादा से ज़्यादा डेटा को ये स्टोर कर सकता है, क्योंकि इसकी स्टोरेज capacity बहुत अच्छी होती है। इसमें क्या-क्या चीज़ें हम स्टोर करते हैं, जैसे कि म्यूज़िक हो गया, फ़ोटो हो गया, वीडियोस, फाइल्स वगैरह हो गई, कोई डाउनलोड की हुई है हमने फाइल वो हो गया, ऑपरेटिंग सिस्टम्स वगैरह हैं, कोई सॉन्ग्स वगैरह आ गई, बहुत सारी फ़ोटोज़ होती हैं जो हम सेव करके रखते हैं अपने लैपटॉप्स में, तो सब hard disk में सेव होता है। सबसे पहला hard disk किसने बनाया था, सबसे पहला hard disk किस कंपनी ने बनाया था, तो ये है आईबीएम कंपनी ने बनाया था। तो ये एक फॉर जनरल नॉलेज आपको पता होना चाहिए कि आईबीएम ने सबसे पहला जो आ, हमारा hard disk था वो बनाया था। और बात करें तो सभी कंप्यूटर्स लैपटॉप्स में इंटरनल hard disk लगी हुई होती हैं, बट अगर आप स्टोरेज capacity बढ़ाना चाहते हैं तो उस केस में आप एक्सटर्नल hard disk drive को भी आप अपने कंप्यूटर सिस्टम से कनेक्ट कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि platters क्या होता है, tracks क्या होता है और sectors क्या होता है। हाँ, एक पॉइंट और बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो hard disk है वो मैग्नेटिक मटेरियल कोटेड डिस्क होती है, या हम कह सकते हैं कि hard disk कोटेड होती है, लेपित होती है विद अ मैग्नेटिक मटेरियल। और अगर हम Floppy Disk के कंपैरिजन में इसकी बात करें, Floppy Disk बेसिकली अब यूज़ में नहीं आता है, पहले यूज़ किया जाता था। बहुत सारी अलग से डिवाइसेस जैसे पेन ड्राइव्स वगैरह आज आजकल यूज़ की जाती हैं, जिन्होंने Floppy Disk को रिप्लेस कर लिया है, बट पहले हम यूज़ करते थे Floppy Disk को। तो इसकी कंपैरिजन में अगर हम बात करें hard disk की, तो hard disk Floppy Disk की कंपैरिजन में फास्ट भी बहुत है और साथ में ज़्यादा से ज़्यादा डेटा स्टोर करता है, ठीक है। अगर हम कंपैरिजन करें Floppy Disk की hard disk के, तो hard disk Floppy Disk से फास्ट भी है और ज़्यादा डेटा भी स्टोर करता है। capacity मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि टेराबाइट्स तक इसकी capacity आज आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं अब platters के बारे में। यहाँ पे आप इमेज देख लीजिए जिससे कि आपको समझ में आएगा और अच्छे से। ये आप देख रहे हो, ये पूरा है hard disk, ठीक है। यहाँ पे जो आप सर्कुलर डिस्क देख रहे हैं, ये जो आप देख रहे हो, ये ये सर्कुलर डिस्क जो है इसको बोला जाता है platter, या इसको डिस्क platter भी बोला जाता है, जो कि एल्यूमिनियम या फिर कांच का बना हुआ होता है और जिसमें दोनों तरफ मैग्नेटिक मटेरियल की कोटिंग होती है, यानी कि हम कह सकते हैं कि मैग्नेटिक मटेरियल की एक थिन लेयर के साथ ये कोटेड होता है। या हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि hard disk में एक ऐसा पार्ट होता है जहाँ पे हम डेटा को स्टोर कर सकते हैं, तो उसे क्या बोला जाता है, platter. या एक ऐसा स्टोरेज एरिया hard disk में होता है जिसका कि हम यूज़ करते हैं डेटा को स्टोर करने के लिए, इसको बोला बोला जाता है प्लेटर। ये जो आप बीच में देख रहे हो इसको बोला जाता है स्पिंडल। इस, इसी की मदद से जो प्लेटर है वो घूमता है और जितनी ज़्यादा स्पीड से, यानी कि स्पिंडल जितनी ज़्यादा स्पीड से प्लेटर को घुमाएगा, जितनी ज़्यादा स्पीड से ये सर्कुलर डिस्क घूमेगी, उतनी ही ज़्यादा स्पीड से डेटा रीड राइट होगा, उतनी ही ज़्यादा स्पीड से जो है वो डेटा हमारा स्टोर होगा। तो जितनी ज़्यादा अच्छी स्पीड होगी प्लेटर की, उतनी ही ज़्यादा स्पीड से हमारा जो डेटा है वो रिकॉर्ड होता चला जाएगा। तो इसकी स्पीड को हम किस में मेजर करते हैं, आरपीएम में मेजर करते हैं, रेवोल्यूशन पर मिनट। इसका मतलब ये हो गया कि प्लेटर ने एक मिनट में कितने चक्कर लगाए, तो इसको हम इसमें मेजर कर, मतलब कि कितने ज़्यादा चक्कर लगाए एक मिनट में, इसी को हमने बोला है आरपीएम रेवोल्यूशन पर मिनट। तो जितनी ज़्यादा एक मिनट में वो चक्कर लगाएगा, उतनी ही ज़्यादा डेटा को रीड राइट करने की जो क्षमता कह सकते हैं, डेटा डेटा को रीड राइट करने की स्पीड होगी वो ज़्यादा होगी और ये अच्छा माना जाता है कि जितना ज़्यादा आरपीएम होगा उतना अच्छी बात होती है। और अगर हम बात करें, ये होता है एक्चुएटर, ये होता है रीड राइट हेड, जिसका जो पिछला ये जो देख रहे हैं पोर्शन आप, इसको बोला जाता है रीड राइट आर्म या फिर एक्चुएटर आर्म। ये होता है एक्चुएटर एक्सिस और ये जैसे मैंने कहा कि एक्चुएटर, ये तो ये पूरा जो आप देख रहे हो ये होता है hard disk. तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा। और अब बात कर लेते हैं आप tracks और sectors की। tracks और sectors क्या होता है, तो इसमें जो ये platter देख रहे हैं इसमें tracks और sectors भी होते हैं, कॉन्सेंट्रिक सर्किल्स होते हैं या कह सकते हैं सर्कुलर पाथ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे देख लीजिए ये, ठीक है, इस तरीके से सर्किल्स होते हैं। तो इसको बोला जाता है tracks, इसको फर्दर डिवाइड किया जाता है, इसको बोला जाता है सेक्टर। ठीक है, ये आप थोड़ा बुक्स वगैरह में देख लीजिएगा, आपको अच्छे से इमेज दिखाई दे जाएगी। ठीक है, तो ये होता है tracks, ये होता है सेक्टर। ठीक है, जो इसका यूज़ किया जाता है किस लिए, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा डेटा को स्टोर करने के लिए, यानी कि ये जो सेक्टर है आप देख रहे हो, एक सेक्टर में 512 बाइट तक का डेटा स्टोर किया जा सकता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि tracks क्या होता है, सेक्टर क्या होते हैं। tracks क्या है कि platter में कॉन्सेंट्रिक सर्किल्स बने होते हैं, सर्कुलर पाथ बने हुए होते हैं, तो इसको बोला जाता है tracks. tracks को फर्दर डिवाइड किया जाता है sectors में और एक सेक्टर में 512 बाइट डेटा हम स्टोर कर सकते हैं। तो ये पूरा हो गया आपका। अब हम बात कर लेते हैं टाइप्स के बारे में। थ्री टाइप्स के होते हैं, एक होता है Zip Disk, फिर आता है disk pack और उसके बाद आता है whinchester disk. सबसे पहले हम बात करते हैं Zip Disk क्या होता है। Zip Disk को बर्नौली डिस्क के नाम से भी जाना जाता है। जिस तरीके से हम Floppy Disk को Floppy Disk Drive से ईजिली इंसर्ट या रिमूव कर सकते थे, उसी तरीके से Zip Disk को भी ईजिली इंसर्ट या रिमूव किया जा सकता है जिप ड्राइव से।
बर्नौली डिस्क या Zip Disk जो होती है वो फिक्स टाइप की भी होती है, पोर्टेबल भी होती है। फिक्स टाइप का मतलब हो गया कि ये कंप्यूटर सिस्टम से परमानेंटली कनेक्टेड है, और पोर्टेबल टाइप का हो गया कि इसको हम एक कंप्यूटर सिस्टम से दूसरे कंप्यूटर सिस्टम में ईजिली ले जा सकते हैं। जब तक हमें इसका यूज़ करना है हमने कनेक्ट कर लिया, और जब हमारा यूज़ ख़त्म हो गया, काम ख़त्म हो गया, तो इसको डिसकनेक्ट किया जा सकता है। तो ये हो गया बर्नौली डिस्क। अगर इसकी कैपेसिटीज़ के बारे में बात करें तो पहले हंड्रेड एम बी में आया, फिर two fifty, then seven fifty, ठीक है। तो ये इसकी स्टोरेज कैपेसिटी हो गई। Disk pack के बारे में बात करें तो Disk Pack के बारे में ये समझ लीजिए समझ लीजिए कि इसमें दो या दो से ज़्यादा hard disk platter लगे हुए होते हैं। सभी डिस्क एक के ऊपर एक समांतर लगी हुई होती हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट बात ये कि नॉर्मली इसमें जो अपर सरफेस होता है टॉप मोस्ट डिस्क का, और जो लोअर सरफेस होता है बॉटम मोस्ट डिस्क, यानी कि ऊपर का जो डिस्क है प्लेट डिस्क platter है उसका अपर सरफेस और नीचे की जो डिस्क है उसका जो लोअर सरफेस है, इसका नॉर्मली डेटा को रिकॉर्ड करने के लिए, डेटा को स्टोर करने के लिए हम यूज़ में नहीं लाते हैं, क्योंकि कहीं जो सरफेसेस है वो स्क्रैच अगर हो गई तो हमारा जो डेटा है वो डैमेज हो सकता है, ठीक है। तो सरफेसेस स्क्रैच होने के डर की वजह से हम इनका नॉर्मली यूज़ नहीं करते हैं। तो ये हो गया Disk Pack. अब हम बात कर लेते हैं Winchester Disk के बारे में। Winchester Disk में भी क्या है कि दो या दो से ज़्यादा डिस्क platter का यूज़ किया जाता है। इसमें जो hard disk platters हैं और डिस्क ड्राइव है उसको एक साथ सील बंद कर दिया जाता है, यानी कि इनको एक संदूषण मुक्त कंटेनर यानी कि कॉन्टेमिनेशन फ्री कंटेनर में एक साथ सील बंद कर दिया जाता है, एक साथ इसको सील कर दिया जाता है, जिससे कि एक दूसरे से अलग नहीं हो सके, या इसको हम इस तरीके से सील कर देते हैं कॉन्टेमिनेशन फ्री कंटेनर में कि इसको एक दूसरे से अलग नहीं किया जा सकता। अगर हम Disk Pack के साथ अगर हम कंपेयर करके बात करें तो Winchester Disk में ज़्यादा स्टोरेज कैपेसिटी होती है in comparison to disk pack. यानी किस केस में अगर हम सेम नंबर ऑफ डिस्क की बात कर रहे हैं तो उस केस में Winchester Disk की जो कैपेसिटी होगी, स्टोरेज कैपेसिटी, वो Disk Pack से ज़्यादा होगी। फॉर एग्जांपल अगर हम फाइव डिस्क का यूज़ कर रहे हैं या फोर डिस्क का यूज़ कर रहे हैं Disk Pack में भी और Winchester Disk में भी। Disk Pack में हम क्या हमने क्या कहा था कि जो नॉर्मली जो टॉप मोस्ट डिस्क का जो अपर सरफेस है और बॉटम मोस्ट डिस्क का जो लोअर सरफेस है, हम डेटा को स्टोर करने के लिए यूज़ में नहीं ला रहे हैं क्योंकि हमारा डेटा कहीं डैमेज ना हो जाए सरफेस स्क्रैच होने की वजह से, तो इस वजह से हम इसका यूज़ नहीं कर रहे हैं। पर Winchester Disk में क्या है, हम सारे सरफेसेस का यूज़ कर रहे हैं, हम इसमें अपर सरफेस या लोअर सरफेस छोड़ रहे हैं ऐसा नहीं है। इसमें जितनी भी सरफेसेस हैं उन सबका यूज़ कर रहे हैं डेटा को स्टोर करने के लिए। तो ऑटोमेटिकली Winchester Disk की capacity same number of disk अगर Disk Pack और Winchester Disk में है तो Disk Pack से ज़्यादा Winchester Disk में जो डेटा हम रिकॉर्ड कर रहे हैं वो ज़्यादा होगा अगर हम सेम नंबर ऑफ डिस्क की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो उस केस में Winchester Disk की कैपेसिटी यानी कि डेटा रिकॉर्ड किस में ज़्यादा होगा, Winchester Disk में। तो ये हो जाता है Winchester Disk.
Zip disk, disk pack, Winchester disk. अगर आपको नहीं समझ में आया है तो एक बार आप और देख लीजिएगा तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में मैं बात करूंगी Floppy Disk के बारे में, उसके बाद फिर optical disc and then memory storage device. तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, तो जो वीडियोस आपने नहीं देखी हैं आप देखना चाहते हो तो वहाँ से आप देख सकते हो।